दोस्तों ये सीरीज में हम देखने वाले हैं जैसे ही हम प्रोफाइल पिक्चर्स देखते हैं राइट, हर किसी के व्हाट्सएप हो या फिर कोई और social media like LinkedIn right, जहाँ पे प्रोफेशनल फोटोग्राफ्स यूजुअली कोई प्रोफेशनल्स राइट अपडेट करते हैं, तो कैसे क्रिएट करते हैं? Usually they use applications like Canva और मे बी कोई और ऐप यूज करते होंगे। बट मैं आपको बताना चाहता हूँ Office 365 PowerPoint में ये सब चीज़ें आप कर सकते हो। कैसे करना है वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ ये सीरीज में। तो मैं जस्ट इसे कॉपी कर लेता हूँ राइट, डिलीट कर देते हैं हम स्लाइड को। मैं एक न्यू स्लाइड एंटर कर लेता हूँ। इंसर्ट करने के बाद इंश्योर करना है ये पूरा एंटायर पेज आपका ब्लैंक हो। क्लोज कर देते हैं, ब्लैंक स्लाइड पे आ गए। अब मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ एक आध इमेज को। सो यहाँ से मैं जाके ये कॉपी करके इमेज को यहाँ पे ले लूँगा, copy and then paste. Okay, ये इस तरह से कुछ मेरे पास इमेज आ जाएगी। बट मुझे you know इस इमेज का लुक चेंज करना है तो कैसे मैं करूँगा मैं आपको दिखाने वाला हूँ। राइट क्लिक प्रेस करेंगे हम फॉर्मेट पिक्चर में, ये आपके पास फॉर्मेट पिक्चर का टैब ओपन हो जाएगा। But before we proceed to the format picture हमें करना है इस पर्टिकुलर इमेज में इसके बैकग्राउंड रिमूव करना है, राइट। तो पिक्चर फॉर्मेट में जाएंगे हम, रिमूव पिक्चर बैकग्राउंड फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे एंड then यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो रेड जो मार्कर्स है वो हमें रिमूव करने हैं। Remove, removed, removed and then select. Remove करने के बाद ओके ओके सो बेसिकली आपका बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है, करेक्ट। अप्रूव पे क्लिक कर देता हूँ इसे एंड then इसे क्लोज कर देता हूँ। इस प्रकार आपके पास कुछ एक इमेज आ जाएगी। अब हम इमेज आने के बाद हमें करना क्या है, सो बेसिकली uh, हमें इसे साइज ऐड करनी है शेडो के अंदर। अगर आपका टैब यहाँ पे हो तो इंश्योर करना है आप यहाँ पे क्लिक करोगे एंड then shadow में क्लिक करना है आपको साइज में, ठीक है। तो साइज आपकी इस प्रकार कुछ बढ़ जाएगी, करेक्ट। एंड then size जैसे इंक्रीमेंट होगा इंश्योर करना है आपको सॉफ्ट uh, एडजेस आप दोगे उस पर्टिकुलर शेप को एंड then glow करना है उस पर्टिकुलर साइज को, ठीक है। आपको कलर चेंज करना है आपके हिसाब से, आपको जैसे यूज करना है, राइट। करने के बाद इंश्योर करना है आप एक न्यू रेक्टेंगल ऐड करो एंड then यहाँ पे इसे फ्रंट में लेके आओ, राइट। जैसे फ्रंट में लाओगे इसे इस तरह से कुछ रख देना है। एंड देन अगर येलो कलर सूट नहीं कर रहा है right as per your preference, जो थीम है आपकी इमेज की बेसिकली राइट, उसके हिसाब से आपको बैकग्राउंड सिलेक्ट करना है दोस्तों, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो व्हाइट कलर मैंने सिलेक्ट करा था basis on the blue background, तो इस तरह से मैं इसे सिलेक्ट करके व्हाइट कलर बॉर्डर को दे दूंगा, जिससे ताकि लुक एंड फील थोड़ा अच्छा दिखे। साइज हम इसे और बढ़ा देते हैं, राइट। एंड देन यहाँ से थोड़ी सी ट्रांसपेरेंसी ग्लो, ट्रांसपेरेंसी इसकी थोड़ी सी कम कर देते हैं ताकि बैकग्राउंड आपका अच्छा दिख सके। Okay, so this is how you can create your own beautiful display picture for your social media site. उम्मीद दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।